गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे figure of speech, जिसको हम Hindi में क्या कहते हैं, अलंकार कहते हैं। अब देखते हैं कि figure of speech कहते किसे हैं। Words are phrases that make our languages beautiful, effective and impressive, known as figure of speech. यानी words are phrases that makes our language beautiful, यानी जो शब्द होते हैं या फ्रेजेस होते हैं वो हमारे लैंग्वेज को क्या बनाते हैं, ब्यूटीफुल बनाते हैं, इफेक्टिव बनाते हैं और इम्प्रेसिव बनाते हैं। उसी को हम कहते हैं figure of speech. देखिए, figure of speech पढ़ने से पहले एक चीज़ समझ लीजिए कि क्या हम कहीं भी किसी भी फंक्शन या कहीं भी जाते हैं तो क्या जैसे हम घर पे रहते हैं वैसे ही जाते हैं? नहीं, यानी हम थोड़ा सा अच्छे से डेकोरेटेड होकर हम किसी के भी पार्टी वार्टी में फंक्शन में जाते हैं। सेम एज it हमारा ये अलंकार है। इसमें क्या होता है कि शब्दों को चमत्कार दिया जाता है, यानी जो भी सेंटेंस होता है, वाक्य होता है, उसमें चमत्कार उत्पन्न होता है। जैसे कि पहला वर्ड है simile. simile में क्या होता है, इसको हम बोलते हैं उपमा अलंकार, यानी comparison is made between two different object, यानी दो अलग-अलग जो ऑब्जेक्ट होंगे उनका कंपैरिजन किया जाएगा, यानी तुलना किया जाएगा एक दूसरे से। जैसे कि पहला सेंटेंस है ग्रेट खली, यानी ग्रेट खली की तुलना किया जा रहा है, यानी the great Khali looks as strong as an, यानी जो ग्रेट खली है वो कैसे हैं, ऑक्स की तरह बिल्कुल स्ट्रांग है। तो देखिए ग्रेट खली की जो तुलना है वो किसके साथ की जा रही है, ऑक्स के साथ किया जा रहा है। दूसरा सेंटेंस देखते हैं, लिखा हुआ है the glow of his face was as bright as sunshine. बताइए जो सनशाइन और फेस, फेस का जो तुलना जो है वो किसके साथ किया जा रहा है, सनशाइन के साथ किया जा रहा है। क्या किसी का भी फेस सनशाइन की तरह हो सकता है? नहीं हो सकता, यानी कंपेयर किया जा रहा है। नेक्स्ट है एग्जाम्पल आपका कि after the examination student felt as light as a feather, यानी जैसे ही बच्चों का एग्ज़ाम ख़त्म हुआ जो बच्चे हैं वो कैसा महसूस कर रहे थे, बिल्कुल फीदर की तरह महसूस कर रहे थे, यानी लाइट एज अ फीदर, यानी जो पंख होता है पंख की तरह महसूस कर रहे थे एग्जामिनेशन के बाद। यानी देखिए स्टूडेंट का किसके साथ कंपेयर की जा, किया जा रहा है, फीदर के साथ। ये था हमारा simile, जिसको बोलते हैं हम उपमा अलंकार। आइए नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट है हमारा metaphor. metaphor <clears throat> को Hindi में हम कहते हैं रूपक अलंकार। अब रूपक अलंकार क्या होता है? तो comparison is made between two different object without using any comparison word. अब देखिए, इससे पहले वाले में तो हम कंपेरिजन कर रहे थे दो ऑब्जेक्ट के बीच में, लेकिन इसमें कह रहा है कि बिना किसी मतलब का, बिना किसी उद्देश्य का दो ऑब्जेक्ट का तुलना किया जाएगा। <clears throat> जैसे हम एग्जांपल देखते हैं, लिखा हुआ है you have a flower face, you have a flower face. बताइए क्या किसी का फेस फ्लावर की तरह हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। यानी फेस को फ्लावर बताया जा रहा है। देखिए, यानी बिना किसी मतलब का, बिना किसी उद्देश्य का, बिना किसी सेंस का फेस का तुलना फ्लावर के साथ किया जा रहा है। तो क्या कभी किसी का फेस फ्लावर हो सकता है? नहीं हो सकता है। नेक्स्ट सेंटेंस है कि माय टीचर, अब देखिए टीचर का तुलना किसके साथ किया जा रहा है? एंजल का। यानी एंजल के साथ किसका तुलना किया जा रहा है? टीचर का। क्या टीचर कभी एंजल हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता है। नेक्स्ट है camel. Camel is the ship of desert. अब बताइए क्या कैमल कभी सीप ऑफ डिजर्ट हो सकता है क्या? कैमल को कहते हैं ना कि कैमल रेगिस्तान का जहाज़ है, क्या कैमल कभी जहाज़ हो सकता है? नहीं हो सकता, वो जानवर है, जानवर ही रहेगा। That means बिना किसी मतलब का एक ऑब्जेक्ट के साथ दूसरे ऑब्जेक्ट का क्या किया जाता है? कंपेरिजन किया जाता है, यानी तुलना किया जाता है बिना किसी मतलब का। नेक्स्ट है आपका कि <clears throat> the class, क्या है? Class, this class is zoo market, यानी जू या मार्केट। पढ़ाते वक्त हम बोल देते हैं कि बिल्कुल चिड़ियाघर बना रखे हो क्या? तो क्या क्लास चिड़ियाघर होता है? नहीं होता ना। यानी क्लास की तुलना किसके साथ किया जा रहा है? जू के साथ या मार्केट के साथ तुलना किया जा रहा है कि बिल्कुल बोलते बोलते मच्छी बाजार भी बोलते हैं क्या तुम मच्छी बाजार बना रखे हो क्या? तो क्या रियली में होता है क्या ऐसा? बिल्कुल नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं थर्ड। थर्ड जो है वो हमारा है personification. यानी personification जो है इसको हम क्या बोलते हैं? मानवीयकरण। इसको समझते हैं। Giving human qualities to objects or things. इसको और अच्छे से अगर समझना है तो इसको पढ़िए। लिखा हुआ है कि when an animal, bird, ideas or an object is seen in human term. इसका मतलब ये हुआ कि जब कभी भी एनिमल, बर्ड, आइडियाज को हम ह्यूमन टर्म के रूप में व्यक्त करते हैं तो उसको हम बोलते हैं personification, यानी मानवीकरण हो रहा है। जब कभी भी हम किसी भी जानवर को, पक्षी को, या वो जो विचार होता है, जो नॉन लिविंग थिंग्स होता है, अगर हम उसको क्या बोल दें, जानवर, इंसानों की तरह वो वर्क कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं personification. आइए और अच्छे से समझते हैं एग्जाम्पल के साथ।
जैसे लिखा हुआ है the sun smiled, the sun smiled and chased away the angry cloud. देखिए समझिए, यहाँ पे सन स्माइल्ड कर रहा है, क्या वो व्यक्ति है जो स्माइल कर रहा है? नहीं ना। क्लाउड को एंग्री बताया जा रहा है, क्या वो व्यक्ति है जो क्रोधित हो गया है? यानी जब कभी भी नॉन लिविंग थिंग्स को एक व्यक्ति का यानी ह्यूमन का टर्म दिया जाएगा कि वो आदमी की तरह दौड़ रहा है या मुस्कुरा रहा है या हंस रहा है, तो ऐसे शब्द को हम बोलते हैं personification. तो यहाँ पे देखिए क्लाउड को क्या बताया जा रहा है, एंग्री। नेक्स्ट सेंटेंस है <clears throat> you keep sorry you should keep working hard, opportunities are knocking at your door. कह रहा है कि हमें कठिन परिश्रम करते रहना चाहिए और अपॉर्चुनिटीज जो है वो हमारे दरवाजे खटखटाता है। क्या ऐसा उसके पैर निकल आए हैं क्या अपॉर्चुनिटी के जो हमारे दरवाजे पर आकर खटखटाएगा? यानी व्यक्ति की तरह बात किया जा रहा है कि वो दरवाजे खटखटाता है। दरवाजे खटखटाने का काम किसका होता है? व्यक्ति का होता है, यानी ह्यूमन टर्म में आ रहा है। तो इसीलिए जो ये अपॉर्चुनिटी है उसकी तुलना किसके के साथ किया जा रहा है? डोर के साथ किया जा रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस लिखा हुआ है कि the moon smiled upon the river. अब देखिए, क्या मून जो है वो कभी स्माइल कर सकता है क्या? यानी व्यक्ति की तरह, यानी व्यक्ति का personification में इसमें आ रहा है कि व्यक्ति की तरह काम कर रहा है, यानी रिवर पे वो मुस्कुराता है तो मून कभी मुस्कुरा नहीं सकता है, यानी वो व्यक्ति के टर्म में आ रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं कि ये क्या है, हमारा personification है, जिसको हम बोलते हैं मानवीयकरण, जिसमें मानव का बोध होता है किसी भी वर्ड्स को लेकर, जैसे कि एनिमल्स, बर्ड्स, आइडियाज़ जो होते हैं। अगर हम इसको क्या बोल दें कि वो व्यक्ति की तरह काम कर रहा है, हंस रहा है, मुस्कुरा रहा है, दौड़ रहा है, चल रहा है, तो उसको हम बोलते हैं personification. <clears throat> आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा फोर, यानी oxymoran. oxymoran क्या होता है? इसको हम बोलते हैं विरोधाभास। oxymoran इसको हम बोलते हैं विरोधाभास। आइए समझते हैं। लिखा हुआ है two opposite qualities are added to the something. देख लीजिए सेम टू सेम इसका मतलब यही है कि क्या होगा, <coughs> अपोजिट वर्ड होगा। क्या होगा? अपोजिट वर्ड होगा। यानी किसी भी सेंटेंस में ना जस्ट जो वर्ड लिखा रहेगा उसका अपोजिट होगा। यानी इसके trick भी है, साथ साथ सब trick लिखा हुआ है, आप trick को भी ध्यान रख, रखते हुए इसको समझेंगे।
लिखा हुआ है पहला सेंटेंस कि his new friends is pretty ugly. अब बताइए प्रीटी और अगली ये दूसरे एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, विरोधाभास कर रहे हैं। लिखा हुआ है विरोधाभास, मतलब दोनों से बिल्कुल क्या है, अपोजिट वर्ड है, हमेशा साथ में रहेंगे। और वो क्या लिखा रहेगा, अपोजिट वर्ड लिखा रहेगा। जैसे कि नेक्स्ट सेंटेंस है it was an open secret. देखिए ये ओपन है, खुला हुआ है, सेक्रेट मतलब क्या होता है, रहस्य, एक खुला हुआ है और एक रहस्य है, तो यानी उसका अपोजिट है। नेक्स्ट सेंटेंस है he showed a cruel kindness. अब बताइए क्रूअल और काइंडनेस दोनों क्या है, एक दूसरे को विरोधाभास कर रहे हैं, यानी दोनों एक दूसरे के अपोजिट वर्ड हैं, तो इसी को हम बोलते हैं oxymoran. आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी।